दोस्तों lovely inu के ट्विटर पे फॉलोअर्स की संख्या तो लगातार बढ़ते जा रही है, बट प्राइस नहीं बढ़ रहा है। बट lovely इनू लगातार कोशिश पे लगी हुई है, जहां की एक और बहुत ज़बरदस्त नई कोशिश की गई है। बट इस कोशिश का रिजल्ट क्या आने वाला है ये मैं बेसिकली आप सभी को बहुत पहले बता रहा हूँ। ज़्यादा एक्सपेक्टेशन आपको रखना चाहिए या फिर नहीं रखना चाहिए, क्योंकि lovely इनू लेके आ गई है स्टेकिंग का ऑप्शन। अगर आप देखेंगे बड़े बड़े crypto करेंसीज में जब भी स्टेकिंग की ऑप्शन आती है तो crypto करेंसीज बहुत हेवी स्पीड से पंप करती है दोस्तों, क्योंकि स्टेकिंग एक ऐसा फीचर होता है जहां पे आपको अपने कॉइन्स को लॉक करके कुछ महीने के लिए रख देना पड़ता है, जिसपे आपको कुछ रिटर्न्स देखने को मिल जाते हैं। इससे बेसिकली होता क्या है दोस्तों, मार्केट में जो कॉइन की सप्लाई है वो धीरे धीरे घटती है। अगर मान लीजिए मेरे पास सौ कॉइन है और मैंने नब्बे कॉइन को स्टेक कर दिया, तो मेरे पास जो अवेलेबल कॉइन्स है वो दस ही कॉइन्स है, क्योंकि नब्बे कॉइन तो मैं निकाल नहीं सकता हूँ, क्योंकि मेरी नब्बे कॉइन तीन महीने साल भर के लिए स्टेक कर दी गई है। तो ओवरऑल जो सप्लाई है इससे सप्लाई डिक्रीज होता है। और crypto करेंसीज की अगर हम बेसिक थ्योरी को देखें तो अगर सप्लाई कम रहेगी, डिमांड ज़्यादा रहेगी, तो ओवरऑल प्राइस ऊपर जाएगा। बट दोस्तों lovely इनू के साथ क्या होने वाला है इसे भी हम जरूर से डिस्कस करेंगे। lovely इनू ने अपना बिग Burning प्लान को एक्सप्लेन कर दिया, जहां की 99.94% Burning की जा रही है दोस्तों, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। बहुत एक्सक्लूसिवली बहुत बड़ी अपडेट है, क्या कुछ होने वाला है lovely इनू कॉइन के साथ। लेकिन ट्विटर की संख्या लगातार बढ़ने वाली रही है दोस्तों, और इस पर मैं जरूर से lovely इनू को कॉन्ग्रेचुलेट करने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे 81 के की फॉलोअर्स की संख्या हो चुकी है, बहुत जल्दी यहाँ पे 100 के भी होने वाला है। तो इसके लिए सबसे पहले lovely इनू को कॉन्ग्रेचुलेट कीजिए। प्राइस को छोड़िए ना, प्राइस तो जाता ही रहेगा दोस्तों। क्या है यहाँ पे सीन क्या चल रहा है वो मैं आपको अच्छे से बताता हूँ, जो कि कोई भी एक्सप्लेन करता नहीं है। और इससे क्या इंपैक्ट आता है दोस्तों, अल्टीमेटली लोगों का नुकसान होता है। अगर लोगों को पहले से पता रहे कि ऐसा होने वाला है, ये बात अगर कुछ मेजर बात आप सभी पहले से ध्यान में रखें तो आपको क्रिप्टो मार्केट में कभी नुकसान नहीं होगा। बट आपको कभी बताया ही नहीं जाता है किस बात पर आपको ध्यान रखना है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले lovely इनू की कुछ अमेजिंग अपडेट को देखते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे lovely इनू यहाँ से कितना पंप दिखाएगी, क्या एक रुपये जाएगी, एक डॉलर जाएगी, पचास पैसे जाएगी, या फिर एक पैसा जाएगी, या फिर कहीं नहीं जाएगी, जहां है उससे भी नीचे जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं बिटमार्ट में, जहाँ की हाइडियस टोकन की कल स्टेकिंग की फीचर लॉन्च की गई। उसके बाद से हाइडियस टोकन ने अच्छा रैली तो नहीं दिखाया, बस थोड़ा मोड़ा रैली दिखाया दोस्तों। यही मैं कहना चाहूँगा, क्योंकि हाइडियस टोकन की अगर आप ग्राफ को देखेंगे तो ग्राफ बेसिकली बहुत ऊपर से नीचे आई है, उसके बाद अठारह परसेंट का ऊपर जाना कोई रैली नहीं होती है दोस्तों। ये बेसिकली इसके जाल में मत आइएगा। हाइडियस टोकन के लिए कल लॉन्च किया गया स्टेकिंग फीचर, और स्टेकिंग आपको पता है कितना कारगर होता है, क्योंकि ये सारे स्मॉल कॉइन्स है, मीम कॉइन्स है, इन पे लोग स्टेक नहीं करेंगे। आप मान लीजिए आपको एक मैं ऑप्शन दूं कि आप एडा को स्टेक कीजिए और एक तरफ दूसरी मीम कॉइन को स्टेक कीजिए, आप बेसिकली एडा के साथ जाएंगे क्योंकि एडा ने रिलायबल परफॉर्मेंस दिया है, एडा आपको रिटर्न्स देगी तो उससे आपको फायदा होगा। बट मीम टोकन्स का आप देख रहे हैं हाल क्या है दोस्तों, कभी पंप कर गई तो कर गई, वरना फिर तो भैया वहीं पर लटके रह जाएंगे। और स्टेकिंग का सबसे बड़ा नुकसान क्या होता है मीम कॉइन से, वो है दोस्तों इनकी प्राइसिंग। अगर आप किसी भी मीम टोकन्स को पकड़िएगा, चाहे वो Shiba Inu हो, डॉज कॉइन हो, lovely inu हो या फिर दोस्तों कोई भी मीम कॉइन को आप पकड़ लीजिए, अगर ऑल टाइम हाई के समय आप उसे स्टेक कर देते हैं तो अल्टीमेटली आपको स्टेकिंग से बहुत बड़ा नुकसान ही भी हो रहा है, क्योंकि आपको पता भी रहेगा कि प्राइस नीचे जा रही है तब भी आप स्टेकिंग से पैसे को निकाल के नहीं कर पाएंगे सेल, जिससे कि आपको अल्टीमेटली लॉस हो जाता है। इसलिए यहाँ पे स्टेकिंग का जो फीचर है ये मुझे नहीं लगता lovely inu के लिए इतना कारगर साबित होने वाला है, क्योंकि यहाँ पे कॉइन के पास अपनी कोई यूटिलिटी नहीं है और जब तक यूटिलिटी नहीं आएगी तब तक कॉइन पंप नहीं करेगी। ये बात क्यों नहीं समझते हैं पता नहीं, बट दोस्तों आप सभी समझ लीजिए, अगली बार से किसी भी कॉइन में इन्वेस्ट करने जाए तो सबसे पहले उसकी यूटिलिटी को चेक कीजिए। अगर वो कोई, वो कॉइन कोई काम करती है, चाहे ब्लॉकचेन पे करती हो या फिर दोस्तों किसी को सर्विस प्रोवाइड करती हो या फिर किसी भी सेक्टर में अगर कुछ भी काम करती हो, तो ज़्यादा चांसेस रहता है कि कॉइन अच्छा परफॉर्म करेगी, क्योंकि उससे इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट होते हैं। और यही सेम सीन हमें यहाँ पे lovely inu के साथ होते हुए देखने को मिल रहा है। बट lovely inu की कहानी और भी ख़राब है, क्योंकि lovely inu को अगर आप देखें तो lovely inu यहाँ पे अभी भी माइनस एक परसेंट, भैया कभी तो प्लस में आ जाओ, मतलब इतनी भी क्या, मतलब समझ रहे हैं ना दोस्तों मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। मतलब बिना यूटिलिटी के अगर आप पंप करवाओगे टोकन को, लास्ट में यही हाल होगा, क्योंकि आपके पास इन्वेस्टर्स आएंगे क्यों? पंप लिया निकल लिया, उनको तो कोई फ़ायदा है नहीं यहाँ रखे, क्योंकि आपके पास कोई यूटिलिटी नहीं है, और यूटिलिटी नहीं होगी तो टोकन इसी तरीके से डंप करते रहेगी। बस दोस्तों lovely inu का जो बर्निंग प्लान है उसे भी थोड़ा हम समझ लेते हैं, क्योंकि बर्निंग से आपने अक्सर देखा है कि टोकन पंप कर जाती है, बट लेकिन बर्निंग होता क्या सबसे पहले इसको समझ लेते हैं दोस्तों। बर्निंग होती है, मान लीजिए मेरे पास एक करोड़ टोकन है, मैंने फिफ्टी परसेंट टोकन को यानी कि पचास लाख टोकन को डेड वॉलेट में डाल दिए, तो क्या हुई ओवरऑल सप्लाई जो मेरे पास एक करोड़ की थी उसमें से पचास करोड़ टोकन डेड वॉलेट में चल गए, जिसे मैं वापस नहीं ला सकता हूँ, और सप्लाई बची पचास करोड़ की ही। अब मान लीजिए मेरे पास सौ खरीदार थे तो सप्लाई घट गई और डिमांड जनरेट हो रहा है, तो क्या होगी, प्राइस ऊपर जाएगी, जिससे कि दोस्तों टोकन की दाम बढ़ती है, उसी को हम कहते हैं बर्निंग। अब lovely inu की जो 99.94% की बर्निंग है, टू बी प्रिसाइज दोस्तों 94% की टोटल बर्निंग कंप्लीट हो जाएगी सात अक्टूबर को। और इतना बड़ा बर्निंग से क्या इंपैक्ट आएगा चलिए उससे भी हम समझ लेते हैं, क्योंकि अभी अगर आप lovely inu की प्राइस को देखिएगा तो बहुत ज़्यादा नीचे है प्राइस। और दोस्तों हम सीधे सीधे आ गए बीएससी स्कैन पर, जहां की lovely inu की अगर आप टोटल सप्लाई को देखिएगा तो अभी भी 70 ट्रिलियन की सप्लाई बची हुई है। बट मैं क्यों कह रहा हूँ 99.94% की बर्निंग सात अक्टूबर को कंप्लीट हो जाएगी, जिससे पंप आने के कितने चांसेस हो तो हम आगे बात करेंगे। बट बर्निंग कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं दोस्तों। जब lovely inu मार्केट में आई थी, जब lovely inu का नाम आया था बेसिकली मार्केट में, तब lovely inu के पास 100 क्वाड्रिलियन की सप्लाई थी और लॉन्च होने से पहले lovely inu ने अपने 99.9% टोकन को बर्न कर दिए थे, जिससे कि lovely inu की टोटल सप्लाई जो थी वो 100 ट्रिलियन पे आ गई थी दोस्तों। और यहाँ पे इससे एक lovely inu को अच्छा हाइप भी मिला था, क्योंकि अगर आप किसी भी टोकन का नाम सुनेंगे 99.9% उन्होंने बर्निंग कर दी, तो आप भी जरूर से इंटरेस्टेड हो जाएंगे उस टोकन में इन्वेस्ट करने के लिए, जिससे कि शुरुआती इन्वेस्टर्स lovely इनु में जरूर से आए। और lovely इनु ने शुरुआती के फेज में बहुत अच्छा पंप भी दिखाया जिसने और इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट कर दिया। बट उसके बाद lovely इनु ने एक बर्निंग प्लान भी आप सभी को इम्प्लीमेंट करके दिखाई, जहां कि उन्होंने कहा कि हम 40 ट्रिलियन और कॉइन बर्न करेंगे, जो कि 0.04 के बराबर होता है दोस्तों। इसलिए मैं कह रहा हूं 99.94% Burning, जिससे कि lovely इनु की जो टोटल कॉइन की संख्या है वो अब घट के आ जाएगी 60 ट्रिलियन पर। तो अब 60 ट्रिलियन पर कॉइन की संख्या आने से क्या होगा दोस्तों, इस बात को हमें अच्छे से समझ लेना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों ने उम्मीद लगाया होगा कि क्या 7 अक्टूबर को lovely इनु एकदम से एक रुपये चली जाएगी या फिर 10 पैसे चली जाएगी या फिर एक रुपये चली जाएगी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे लोगों की बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है ये कॉइन से, बट कॉइन की परफॉर्मेंस इतनी गंदा है दोस्तों कि अगर पिछले एक महीने की परफॉर्मेंस आप देख लीजिएगा, जबकि क्रिप्टो मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही थी, अगर उस समय की भी परफॉर्मेंस अगर आप lovely इनु की देखिएगा तो lovely इनु ने बेशक बहुत वर्स्ट परफॉर्म किया है। तो इसका सबसे बड़ा कारण दोस्तों बर्निंग तो हो रही है, लेकिन ओवरऑल डिमांड नहीं जनरेट हो पा रहा है जिस तरीके का होना चाहिए। और डिमांड जनरेट भी हो रहा है तो लोअर प्राइस सेगमेंट में हो रहा है, अपर प्राइस सेगमेंट पर डिमांड नहीं जनरेट हो रहा, क्योंकि बेसिकली अगेन सेम बात दोस्तों, टोकन के पास कोई काम नहीं है, मतलब कोई यूटिलिटी नहीं है, और यूटिलिटी नहीं है तो कोई फायदा नहीं है, क्योंकि lovely इनु की बेसिकली अभी तक एक ही यूटिलिटी निकल के आई है जो कि इनका लॉन्च पैड। और दोस्तों अभी आगे ये लोग क्या करने वाले नहीं करने वाले उस पर तो मैं आगे किसी दूसरी वीडियो में आप सभी से चर्चा करूंगा। बट यहाँ पे 99.9%, 94% Burning से कुछ बड़ा इम्पैक्ट नहीं आने वाला। हो सकता है आपको 20, 30, 40, 50% तक की पंप देखने को मिल जाए, जो कि बहुत पॉजिटिव सिनेरियो में ही होने वाला है दोस्तों। अगर lovely इनु ने कुछ अच्छा अपडेट दिया तभी बर्निंग के बाद पंप आएगी, वरना इस बार की बर्निंग से मैं कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि lovely इनु के पिछले 3 बर्निंग को अगर आप देखेंगे तो फ्लॉप हो रही है, बिल्कुल बर्निंग का कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा, क्योंकि डिमांड ही नहीं है तो आप सप्लाई घटा दीजिए। अगर मान लीजिए मेरे पास 1 करोड़ टोकन है और मैं उसमें से 50 लाख टोकन को डिस्ट्रीब्यूट कर देता हूँ, मतलब कि डिस्ट्रॉय कर देता हूँ, डेड वॉलेट पर डाल देता हूँ, तब भी मेरे पास 50 लाख टोकन बच गए, लेकिन मेरे पास कोई खरीदने के लिए ही नहीं है, तो फिर मेरा 50 लाख टोकन का भी वही वैल्यू रहने वाला है। तो lovely इनु को इस बात को भी समझना चाहिए कि सप्लाई घटाने के साथ साथ डिमांड जनरेट करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्रिप्टो मार्केट में। अगर आप डिमांड नहीं जनरेट कर पाएंगे तो बेसिकली सप्लाई घटाने से भी कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आप सभी इस पर क्या राय रखते हैं जरूर से नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता दीजिए दोस्तों। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो ऐसे इन्फॉर्मेटिव अमेजिंग कमाल धमाल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव एक्सक्लूसिव video लेके आते रहते हैं दोस्तों, जिससे कि आपकी प्रॉफिट मैक्सिमाइज हो और लॉसेस बिल्कुल ना हो, क्योंकि हम समझते हैं आपका पैसा आपके लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Thank you very much for watching the video my dear friend.